श्रीशिवाय नमस्तूब्याम दोस्तों नवरात्री का यह पाउन मास चल रहा है और इस वर्ष काफी उस साथ से भक्त जन माता की सेवा अर्चना कर रहे हैं क्योंकि पिछले दो सालों में कोरोना काल के दोरान बहुत सी जगह पर माता की इस्तापना नहीं की गई थी पर इस वर्ष हिंदु धर्म का यह महा पर वह खुब हर सो उल्लात से मनाया जा रहा है भक्त जन हर दम प्रयास कर रहे हैं माता को खुश करने का वहीं पंडित प्रदीप जी मिश्रा की कथा मंसोर में शुरू हो चुकी है मिश्रा जी ने अपनी कथा के दोरान एक विशेश उपाई इस नवरातरी में करने का कहा है 28 सितंबर को बुधवार को आप यह उपाई कर सकते हैं क्योंकि इस उपाई की महतवता बुधवार के दिन ज़्यादा रहती है साथ ही में बहुत से इसे उपाई करते हैं जिसे माता का अशिरवाद उन्हें जल्द प्राप्तो हो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी पी परेशानियां दुख दूर हो आप भी यह उपाई एक बार करके जरूर देखिएगा शिव पुराण का नवरातरी उपाई आईए जानते हैं बुधवार के दिन आपको क्या करना होगा कि आप तीन दुर्वा की गांट लेकर आईएगा तीन गांटों को अच्छे से शुद्ध जल में धोने के बाद एक शुद्ध लोटा जल लेकर आप किसी भी नजदी की शिव मंदीर में पहुँच जाईएगा इस उपाई को आप ध्यान पुरवक पहले समझ लीजिए उसी के बाद आप यह उपाई करिएगा शिव मंदीर में जाने के बाद आपको क्या करना होगा कि जो तीन गांट आप लेकर आए हैं उसमें से एक गांट को आपको शिवलिंग के उपर रखना है दूसरी गांट को गनेज जी वाले इस्तान पर दिसरी गांट को कार्टी के वाले इस्तान पर चड़ा देनी है उसके बाद शी शिवाय नमस्तु भी हम काजाब करते हुए शीव जी को जल अरपित कर दीजेगा जल अरपित करने के बाद उन गाठों में से जो गाठ आपने गनेज जी और कार्टी के वाले इस्तान पर चड़ाई है उन्हें उठा लीजेगा उसके बाद आपको यह दो गाठे जहां पर माता की इस्ताफना की गई हो वहाँ पर एक गाठ दाहीने हाथ की और माता के रखना है इन गाठों को आप नवरात्री के नो दिन ऐसा ही रहने दे उसके बाद आपको क्या करना होगा की इन गांठों को पुरी विधी विदान के साथ विसर्जित कर दीजेगा आता का खुब आशिरवात साथी में महादेव की क्रिपा आपको प्राप्त होगी गनेश जी आपके घर में खुब रिद्धी सिद्धी का वास रखेंगे महादेव का पुरा परिवार इस उपाय से खुश हो जाएगा जैसा कि हम सभी को पता है माता पारवती और सती माता का दूसरा रूप दुरगा माता ही है इसे में अगर महादेव के पूरे परिवार को खुश कर दिया जाए वह भी नवरात्री में तो बहुती शूब होता है मैं आशा करता हूँ इस उपाई से जुड़ी हुई सभी जानकारी विस्तार पुर्वक आप तक पहुँच चुकी होगी फिर भी अगर आप इस उपाई से जुड़ी हुई और कुछ जानकारी प्राप्त करना चाते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करकर पूछ सकते हैं मिलते हैं नए वीडियो में बने रही है चैनल के साथ श्री शिवाय नमस्तू प्याम हर हर महादेव